हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं jharkhand pathshala. तो आज हम लोग देखेंगे इंग्लिश ऑनर्स का जो 1st semester है bbmku university का, उसका एग्ज़ाम का डेट आ चुका है। तो कब से एग्ज़ाम है और कौन-कौन से एग्ज़ाम कब आपको देने हैं उसके बारे में आज हम लोग सारा कुछ डिस्कस करेंगे और कैसे पढ़ना है उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो यहाँ पर जो बच्चों, मैं सिर्फ इंग्लिश ऑनर्स के जो बच्चे हैं उनका यहाँ पे मैं, अ, डेट बताने वाला हूँ, उन्हें कुछ समझाने वाला हूँ। ऐसे अगर आप, अ, बाकी अन्य सब्जेक्ट के जो भी हैं, अगर आप और भी अधिक जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप पीडीएफ वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और डिटेल को आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए पहले मैं इंग्लिश ऑनर्स वाले बच्चों को बता देता हूँ कि आपको दो कोर पेपर का एग्ज़ाम देना है और आप लोग को ज़्यादा टाइम नहीं मिला है। ठीक है, एग्ज़ाम आपका जो है ये सात, अ, जून से ही स्टार्ट है और ध्यान देने वाली बात है कि दो सीटिंग में यहाँ पे एग्ज़ाम है, फर्स्ट और सेकंड सीटिंग में। तो जो, आ, इंग्लिश ऑनर्स के बच्चे हैं उनका सेकंड सीटिंग में दिया हुआ है। ठीक है, दो बजे से पाँच बजे तक का ये एग्ज़ाम होगा और आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कोर पेपर वन यानी इंग्लिश भी यहाँ पर मेंशन है। तो पहला एग्ज़ाम आपका सात छः दो हज़ार बाईस को है। ठीक है, ओके। दूसरा जो एग्ज़ाम है आप लोग का, तो आप देख सकते हो जो दूसरा एग्ज़ाम जो है वो आपका नौ जून दो हज़ार बाईस को सेकंड सीटिंग में यानी कोर टू है और आप देख सकते हैं इंग्लिश पेपर यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, तो ये आपका दो एग्ज़ाम है, एक सात को है और एक नौ को है, दोनों ही आपका दूसरी सीटिंग में है। ओके, इसके बाद अगर आपका मतलब अगर कंफ्यूजन है ए ई सी सी में तो उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि ए ई सी सी में बच्चों को काफ़ी ज़्यादा इसमें कंफ्यूजन होती है। अब आप इसको यहाँ पे ध्यान से देखना, आप देख सकते हो कि सभी जगह पे ए ई सी सी लिखा हुआ है, यहाँ पर भी दिया हुआ है ए ई सी सी, यहाँ पे भी ए ई सी सी आप देख रहे हो, नीचे भी है ए ई सी सी। ठीक है, तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना कि ए ई सी सी यहाँ पे लिखा हुआ है फॉलोइंग कोर, ठीक है, फॉर फॉलोइंग कोर। तो ये जिसका जिसका कोर पेपर है आप मिला लीजिए, यहाँ पे आप देख लीजिए अंग्रेजी का भी है। ठीक है, तो अंग्रेजी जिसका कोर पेपर है और उसका अगर ए ई सी सी में अगर हिंदी है तो उसका ए ई सी सी का एग्ज़ाम जो होगा वो सोलह तारीख को होगा। ठीक है, सोलह जून दो हज़ार बाईस को होगा। ठीक है, सेकंड सीटिंग में आप देख लीजिए जो जिसका भी ए ई सी सी हिंदी है, ठीक है, ये कोर सब्जेक्ट संस्कृत आप देख लीजिए यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ, उन लोगों के लिए ये ए ई सी सी सेकंड सीटिंग में होगा, बट इंग्लिश वालों का फर्स्ट सीटिंग में ही हो जा रहा है। ठीक है, तो इस कंफ्यूजन में मत रहना कि बहुत सारा ए ई सी सी लिखा हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए फिर जो ए ई सी सी हिंदी है तो ये जो सब्जेक्ट्स यहाँ पे दिए हुए ऑनर्स पेपर इन लोगों के लिए, ठीक है, और जिसका ए ई सी सी में इंग्लिश रखा हुआ है तो साइंस और कॉमर्स वालों लोग के लिए आप देख सकते हैं सत्रह जून को है ये आपका सेकेंड सीटिंग में।
लेकिन ए जो इंग्लिश है और अगर वो आर्ट्स का अगर कोई भी सब्जेक्ट लेकर के पढ़ रहा है, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, ये सब कुछ, ठीक है, जो कि ऊपर में मेंशन नहीं है, ध्यान रखिएगा, जो ऊपर में मेंशन नहीं है, जो बचा हुआ है वो आपका ऑल आर्ट्स का कोर का जो होगा वो 18 तारीख को एग्ज़ाम होगा, ठीक है। आप इसको और भी डिटेल से पढ़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लिंक में जा करके आप इसे एक बार चेक कर लीजिए। और अगर आप इंग्लिश ऑनर्स के स्टूडेंट हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे मैं आप लोग को 7 तारीख तक कुछ छोटे-छोटे कंटेंट्स आपको दूंगा, प्लस आपको ये भी बता दूंगा कि एग्जाम में आपको क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, कितना वर्ड्स का लिमिट होगा और किस तरह से आप उसे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो आप जल्द से जल्द जा करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram का भी लिंक मिल जाएगा, उसको भी आप जरूर फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।